आज हम बनाने वाले हैं एक फास्ट स्लाइड शो इंट्रो फिल्मोरा में तो सबसे पहले आपको एक फाइल डायूड तरनी होगी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है डायूड करने कि अपको सिंप्ली एक्स्ट्रक्ट करना है उपन करने के बाद आप यहां देख सकते हैं कि कुछ फाइल्स हैं तो सबसे पहले हम लोगो नाम की फोटोशॉप फाइल को उपन करेंगे आप यहां देख सकते हैं कि एक सर्कल है आपको उसका साइज बड़ा है छोटा नहीं करना है जैसा है वैसे वैसे रहने देना है चाहें तो इसर्कल का कलर पेंट बगे टूल सिङलेक्ट करके चैंज कर सकते हैं सर्कल के अंदर आपको अपना लोगो लगाना है या फिर आप अपना कौई भी टेक्स्ट लिख सकते हैं और लोगो बनने के बाद आपको इसको .png सेव करना है और वापस आई एकस्टेक की ओए फोल्डर में और यहाँ आप देख सकते हैं कि एक इमेजिस नाम का फोल्डर है आपको उसे उपन करना है और यहाँ पर कुछ इमेजिस है जो मैंने अपने सेंपल इंट्रो में यूज की तो यह आप इनको यूज कर सकते हैं या फिर आप अपने खुद की फोटो भी इंट्रो में लगा सकते हो और यहाँ पर एक फोटोशोप फाइल है हम उसमें इन सब फोटो को एडिट करेंगे और यहाँ पर एक ओवरले नाम की लेयर है जो फोटोस के ऊटपर जो अपर आप चूज कर सकते हो आप चाहो तो एक ही कलर की लेयर सब फोटोस के ऊपर रख सकते हो या फिर अलग अलग कलर की लेयर सभी रख सकते हो और आप इस टेक्स्ट को कहीं भी लगा सकते हो लेकिन मैं प्रिफर करूंगा कि आप सेंटर में लगए को कि ये सेंटर में ही ठीक लगेगा आपको सब फोटोस को एक-एक करके सेव करना होगा मतलब यह कि अगर आप किसी एक फोटोस पे कोई टेक्स लिखते हो तो आपको उसी टाइम सेव करनी होगी फिर अगर आप कोई दूसी फोटो पे टेक्स लिखते हो तो आपको उसी टाइम सेव करनी होगी फिर ऐसे ही सब फोटोस के साथ सब को सेव करने के बाद आपको इन फोटोज को फिल्मोरा में इंपोर्ट करना होगा आपको सब फोटोज को टाइम लाइन पे लाना है फिर आपको सब फोटोज को 12 फ्रेम पर स्प्लिट करना है और बचा हुआ पार्ट डिलीट कर देना है बाकी बची हुई सब फोटोज के साथ आपको सेम चीज करनी है 12 फ्रीम पर स्प्लिट करना है फिर बचा हुआ पार्ट डिलीट कर देना तो मैंने सारी फोटोज स्प्लिट कर दी है स्प्लिट करने के बाद दर्दमिन में जूम-IN एनिमेशन लगाएंगे उसके लिए आपको फोटो पे राइट कली करना है देन आपको क्रॉप एं जूम सिलेक्ट करना है फिर हम उसके बाद हम पहलो है जूम पे जाएंगे वहां ये जूम-धन बनाएंगे तो मैंने सब में जूम इनिमेशन डाल दी है तो एक बार प्ले करके देखते हैं इसके बाद आपको एक वाइट लेयर टाइम लाइन पर लानी है फिर उस वाइट लेयर को आपको तीन फ्रेम्स पर स्प्लिट कर देना है स्प्लिट करने के बाद बचाओ पार्ट डिलीट कर देना है एंड फिर आपको उस वाइट लेयर की 10 कॉपीज बनानी होगी को वापस इमेजिस वाजे फोल्डर में जाना है और जो फोटो एडिट नहीं हुई है उनको फिल्मोरा में इंपोर्ट करना है फिर हम एक फोटो को टाइम लाइन पर लाएंगे और वाइट वाली लेयर के आगे रखेंगे और फिर हम उस फोटो पर राइट क्लिक करेंगे क्रॉप एंड जूम को सिलेक्ट करके हम उस फोटो को 16 इस्टू 9 में क्रॉप करेंगे करौप करने के बाद हम उस photo को 4 फ्रेम्स पर split करेंगे split करने के बाद बचाऊपार डिलीट कर देंगे और आपको बाकिस सब photos को भी ऐसे ही 16 इस तु 9 पर क्रौप करना है और 4 फ्रेम्स पर split कर देना है यह सब करने के बाद आपको इस वीडियो को हाईएस्ट क्वालिटी में एक्सपॉर्ट करना होगा एक्सपॉर्ट करने के बाद इसे फिल्मोरा में इमपॉर्ट कर लीजिए ओके तो अब वापस extract QA folder में जाएंगे और animation नाम की file को filmora में import करेंगे और फिर जो आपने slideshow export किया था उसको timeline पर लाएंगे और animation नाम की file को हम slideshow के नीचे वाली layer में रखेंगे तो एक बार play करके देखते हैं तो मैंने इसको यहाँ पर 7 second पर रोग दिया है क्योंकि हम यहाँ पर Photoshop से बनाय हुआ अपना logo लगाएंगे उसके लिए हम slideshow वाली वीडियो को 7 second पर split करेंगे और बचावा part delete कर देंगे और फिर हम Photoshop से लगाय हुआ logo हम यहाँ लगाएंगे फिर हम जाएंगे transitions में और finally आपका fast slideshow intro ready हो गया है आप अपनी वीडियो में इसे use कर सकते हैं और जो मैंने sample में music use किया था उसका link description में है आप वहाँ से उसको buy कर सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो like कीजिए comment कीजिए share कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और मिलते हैं next वीडियो में